मारवाडी चौक से ले करके पेट्रोल पंप तक जाने वाला जो बदिरनाथ बाई-पास सड़क था वो सड़क पिछले दिनों बड़े-बड़े गड़ों में तब्दील था जिसको ले करके इस्थाने लोग काफी प्रिशान हो चुके थे आपको बता दें कि वो बदिरनाथ बाई-पास रड़क पूरी तरह से गड़े में दिखाई दी रहा था जिस कारण वहाँ पर कभी भी कोई बड़ा हाथसा हो सकता था हमारे चैनल के द्वारा उस खबर को परमुक्ता से दिख लंके आजकल जो है कि बदिरनाथ बाई-पास रड़क पर लगाता डामरी करन का कारिया किया जा रहा है ऐसे में इस्थाने लोगों ने हमारे चैनल को धन्यवाद दिया है और साथी साथ इस वक्त अगर हम बात करें तो इस्थाने लोगों में इस वक्त काफी खुशी का मा बनावा है मारवाणी चोक से लेकर पैट्रूल पंप तक जाने वाली बद्रेनाथ बाई-पास सड़क पिछले दिनों बड़े-बड़े जानलेवा घड़ों में दब्ली थी जिसको लेकर हमारे समाधता नवीन सिंग भंडारी ने बद्रेनाथ बाई-पास सड़क के बारे में तुरंत संग्यान लिया गया बड़ी बात तो यह है कि अब पैट्रूल पंप से लेकर मारवाडी चोक तक भड़िया तरीके से डंब्री करण का कारे किया ज़ा रहा है रही न कहीं हमारे चैनल के द्वारा दिखाई की खबर का असर साफ साफ दिखाई दे रहा है और आ मशीने सड़क विमान कारे में लगी हूँ है जूशिमर दीवनगरी की लोगों ने हमारे समाता का नवीन सिंग बंधारी का दिल से धुमेवार दिया है हम लोग आपकी चैनल के परिवार की लोगों को दिल से धुमेवार देते हैं बड़ी बात तो यह है कि अब कुछ दिन जान पड़ी को इस साथि आवाहिवाशाही करने में कोई दिक चाहवाई नहीं करना पड़ेगा तिर्थ हाकरे आराम से इस बद्रिनात बाइपास से घुजरकर आराम से बद्रिनात और श्री हिंकुल सहाभी यहत्रा कर सकेंगे कैमरा में साथी कनया बट के साथ नभीन सिंग चमूली